Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे ये जो वैकेंसीज निकली है ये अहमदनगर छावनी परिषद यानी अहमदनगर cantonmentboard में निकली हुई है और यहाँ पे इन्होंने इसका notification नंबर दिया हुआ है। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना है ऑफलाइन मोड से करना है, जो भी इसका प्रिस्क्राइब फॉर्मेट होगा वो करना है। और जो इसके एलिजिबल कैंडिडेट है, आपको लगता है कि आप इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करते हैं तो आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर सकते हैं। यहाँ पे दे रखा है आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ इन्होंने एड्रेस दिया हुआ है office of cantonment board Ahmednagar A M X Chowk camp Ahmednagar four one four zero zero two Maharashtra. इस एड्रेस पे आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो सेंड करना है। यहाँ पे मैं एक बार हाईलाइट भी कर देती हूँ, ये आपका एड्रेस रहेगा। और जो लास्ट डेट दे रखी है आपके एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करने के ऑफलाइन मोड से तीस जन तीन जनवरी दो हज़ार तेईस छः सवा छः बजे से पहले पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है इस एड्रेस पे पहुंच जाना चाहिए। और यहाँ पे लिखे कि आपने जो इसका एनवलप रहेगा, जिस एनवलप में अपना आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म भेजेंगे उसके ऊपर क्लियरली मेंशन होना चाहिए कि application for the post of आप कौन सी पोस्ट के लिए और कौन सी कैटेगरी में भेज रहे हैं। ये आपका फॉर्मेट रहेगा जो आप अपने एनवलप के ऊपर लिखोगे, capital letter and bold letter में रहेगा। क्या application for the post of, जैसे यहाँ पे दे रखी है, अगर आप प्लम्बर के लिए कर रहे हैं तो आपने यहाँ प्लम्बर लिख के कैटेगरी कौन सी है आपने उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग लिख देना है। तो एप्लीकेशन फॉर्म के साथ ये सेंड करना और लिखा होना चाहिए। यहाँ पे नीचे इसकी पोस्ट बता रखी है कि कौन सी पोस्ट है, उसका पे स्केल क्या रहेगा, कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसीज रहेंगी। फर्स्ट इन्हें दे रखी है रेजिडेंटल ऑब्स्टेट्रिक एंड गाइनोकोलॉजिस्ट के टोटल जो है एक ही वैकेंसी है वो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी की रहेगी। एस ट्वेंटी का आपका पे स्केल रहेगा छप्पन हज़ार सौ से लेके एक लाख सत्तर सत्तर हज़ार पाँच सौ तक रहेगा। नेक्स्ट दे रखी है लेडी मेडिकल ऑफिसर की एस ट्वेंटी का आपका पे स्केल रहेगा, एक ही वैकेंसी है वो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए है। नर्स की दे रखी है G N M S thirteen आपका पे स्केल रहेगा पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच रहेगा। एक ही वैकेंसी है वो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए है। असिस्टेंट टीचर की एक ही वैकेंसी है अनरिजर्व कैटेगरी की है। एस टेन का आपका पे स्केल रहेगा उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ के बीच आपकी जो है सैलरी रहेगी। नेक्स्ट दे रखी है जूनियर क्लर्क की एस सिक्स का आपका पे स्केल रहेगा उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेके तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच आपकी सैलरी रहेगी। एक ही वैकेंसी है वो आपकी है यहाँ पे एससी कैटेगरी की। मैसन की दे रखी है एक वैकेंसी है वो आपकी ओबीसी कैटेगरी की है। एस सिक्स का आपका पे स्केल रहेगा। प्लम्बर की दे रखी है एस सिक्स का आपका पे स्केल रहेगा, एक ही वैकेंसी है वो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए है। माली की दे रखी है एस फाइव का आपका पे स्केल रहेगा अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच आपकी सैलरी रहेगी। टोटल जो दे रखी है थ्री वैकेंसीज है, टू आपकी जो है अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए और एक आपकी जो है ओबीसी वालों के लिए है। पियोन की दे रखी है एस वन का आपका पे स्केल रहेगा यानी पंद्रह हज़ार से लेकर सैंतालीस हज़ार छः सौ के बीच आपकी सैलरी रहेगी। एक ही वैकेंसीज है अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए। चौकीदार की दे रखी है एस वन का आपका पे स्केल रहेगा, एक ही वैकेंसी है वो आपकी ओबीसी कैटेगरी में है। नेक्स्ट दे रखी है वार्ड बॉय की एस वन का आपका पे स्केल रहेगा, एक ही वैकेंसी है वो आपकी जो है अनरिजर्व कैटेगरी की रहेगी। मजदूर की दे रखी है एस वन का आपका पे स्केल रहेगा, टोटल जो है फोर वैकेंसीज है, टू इन्होंने दे रखी है कि आपकी अनरिजर्व की रहेगी, वन आपकी रहेगी यहाँ पे एस टी की एंड वन आपकी रहेगी ई डब्ल्यू एस यानी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की। नेक्स्ट दे रखी है सफ़ाई कर्मचारी की एस वन का आपका पे स्केल रहेगा। टोटल जो है यहाँ पे दे रखी है तेईस वैकेंसीज है, बारह उसमें से रहेगी आपकी अनरिजर्व कैटेगरी की, टू आपकी रहेगी यहाँ पे एसटी की, सिक्स आपकी रहेगी ओबीसी की एंड थ्री आपकी रहेगी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की। इसके अलावा यहाँ पे दे रखे कि नंबर ऑफ़ जो वैकेंसीज है टेंटेटिव मतलब वेरी कर सकती है एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसीज या फिर अप्रूवल्स के थ्रू। यहाँ पे बता रखी है जो physically post result physically disabled के लिए बता रखी है, जो यहाँ पे छः से लेके तेरह तक जो वैकेंसीज हैं उनमें से बता रखे है कि छः से लेके जो तेरह तक है वो उनमें से जो तीन पोस्ट है वो लोकोमोटर या फिर विजुअली जो इम्पेयर्ड है या फिर यहाँ पे दे रखे है इनके लिए रिजर्व है। अगर जो ई डब्ल्यू एस क्राइटेरिया उन्होंने बता रखा है, ये जैसे यहाँ पे उन्होंने बता रखा था इनमें से एक वैकेंसीज थी आपकी जो है फोर में से एक वैकेंसी जो मजदूर की थी वो रिजर्व है। Then eligibility criteria बता रखे कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करे इंडिया का सिटीजन होना चाहिए, इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को फुलफिल करता होना चाहिए और जो अदर रिक्वायरमेंट है और आपकी जो ये सारी डिटेल्स वगैरह काउंट की जाएँगी एप्लीकेशन की लास्ट डेट यानी तीन जनवरी 2023 तक काउंट की जाएगी। यहाँ पे हम क्वालिफिकेशन को एक बार देख लेते हैं, जो रेजिडेंटल ऑब्स्टेट्रिक एंड गाइकोनोलॉजिस्ट के दे रखी है क्वालिफिकेशन जो मांगे लिखे कि एमबीबीएस की होनी चाहिए, उसके साथ साथ आपने जो डिप्लोमा की होनी चाहिए ऑब्स्टेट्रिक एंड गाइकोनोलॉजिस्ट में किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, इसके लिए या तो आपने महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल के साथ रजिस्ट्रेशन की होनी चाहिए या फिर इंडियन मेडिकल इंडियन मेडिसिन में जो है सेंट्रल काउंसिल के साथ जो आपकी रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे लेडी मेडिकल ऑफिसर की एमबीबीएस की होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, इसके अलावा आप या तो महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल के साथ रजिस्ट्रेशन की होनी चाहिए या फिर इंडियन मेडिसिन में सेंट्रल काउंसिल के साथ। नेक्स्ट हम बात करेंगे नर्सिंग जीएनएम की डिप्लोमा की होना चाहिए आपने जीएनएम यानी general nursing and midwifery training की होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज इंडियन नर्सिंग काउंसिल से, या फिर आपने बीएससी नर्सिंग की होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से। देन ये इन्होंने बता रखी है। असिस्टेंट टीचर के लिए बात करेंगे, यहाँ पे दे रखा है आपने जो है प्लस टू की होनी चाहिए या फिर उसके लिए कोई भी स्टडी की होनी चाहिए उसमें आपके जो फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। उसके साथ साथ आपने लिखा है कि टू ईयर का डिप्लोमा की होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन में किसी भी एनसीटी के साथ, या फिर लिखा है कि प्लस टू के आपने की होना चाहिए उसमें आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो, या फिर आपने जो है फोर ईयर का कोर्स किया होना चाहिए बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन का इन अकॉर्डेंस विद एनसीवीटी या एनसीटी, या फिर लिखा है कि प्लस टू की आपने की होनी चाहिए उसके लिए कोई भी स्टडी उसमें आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो, या आपने डी डी यानी कि डिप्लोमा इन एजुकेशन में की होनी चाहिए special education in according with rehabilitation council of India, या फिर आपने प्लस टू के साथ साथ अपनी जो है आपके उसमें फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स हो और उसके साथ साथ आपने डिप्लोमा किया चाहिए टेक्निकल एजुकेशन में इन अकॉर्डेंस विद एनसीवीटी, या फिर आपने डिग्री विद आपके फिफ्टी परसेंट और उसमें लिखा है कि डिग्री की होनी चाहिए उस फिफ्टी परसेंट के साथ, या फिर बैचलर ऑफ एजुकेशन की होनी चाहिए किसी भी एनसीबी। तो यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी कंडीशन दे रखी है, आपने उसके अकॉर्डिंग देख लेना कि आपने क्या किया हुआ है। देन नेक्स्ट इसके लिए क्या कि आपने सी टेट या फिर यहाँ पे तारीख यानी जो आपका सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है या फिर टेट यानी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है किसी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से पास किया होना चाहिए, ये इसके लिए जो है मस्ट रहेगा।
या फिर लिखा है कि M S C I T certificate होना चाहिए, जो आपने जब भी आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी उसके सिक्स मंथ के अंदर अंदर आपको जो है यहाँ पे अपना सबमिट करना होगा ज्वाइनिंग के। कैंडिडेट, अगर किसी कैंडिडेट ने यहाँ पे लिखे candidate with D Ed special education या फिर उन्हें बी एड का मैंडेटरी रहेगी six month for bridge course in elementary किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, यहाँ पे उन्हें बता रखे जब भी उन्हें primary as a primary teacher जो अपॉइंट किया जाएगा। उसके बाद जूनियर क्लर्क के लिए बता रखे हैं कि डिग्री की होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से। इसका लेके कि उनके पास गवर्नमेंट कमर्शियल सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर कंप्यूटर टाइपिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए, जिसमें उनकी जो इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड है वो forty percent, forty word per minute होनी चाहिए, या फिर उनकी जो मराठी या हिंदी में उनकी जो टाइपिंग स्पीड है वो थर्टी वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। उनके पास एक सर्टिफिकेट भी होना चाहिए इससे रिलेटेड। उनके पास एक लिखा है कि M S C I T certificate होना चाहिए जो उन्हें अपनी ज्वाइनिंग के सिक्स मंथ के अंदर अंदर वहाँ पे डिपॉजिट करवाना होगा। मैसन के लिए बता रखे हैं यहाँ पे टेंथ पास होनी चाहिए। इसके अलावा उन्होंने अपनी I T की होनी चाहिए मैसन ट्रेड में किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से। प्लम्बर के लिए बता रखे हैं टेंथ पास होनी चाहिए, इसके साथ साथ आपने I T I की होनी चाहिए प्लम्बिंग ट्रेड में किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से। मालिक के लिए भी वही है कि टेंथ पास होनी चाहिए, इसके अलावा आपके पास वन ईयर का सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए गार्डनर का या मालिक का किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से। बाकी जो अगर पियोन के लिए चौकीदार या वार्ड बॉय के लिए कर रहे हैं, इसकी जो क्वालिफिकेशन मांगी है टेंथ है, और मजदूर एंड सफाई कर्मचारी के लिए सेवन्थ क्लास पास होने चाहिए। और अगर आपको डिटेल एडवर्टीजमेंट या एप्लीकेशन का फॉर्मेट अदर इन्फॉर्मेशन चाहिए वो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे बता रखे कैंडिडेट ने अपना जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट बता रखी है वहाँ पे आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और वहाँ पे आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म अच्छे से फिल करके उसके साथ जो भी आपके रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट रहेंगे वो आपने इसके साथ सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज अटैच करनी है। और आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है ऑफलाइन मोड से भेजना है, यानी ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट चाहें या तो फिर आप स्पीड पोस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने एड्रेस दिया हुआ है, आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है इस एड्रेस पे भेजना है, chief executive officer office of the Ahmedabad cantonment board A M X Chowk camp Bhingar, यहाँ पे अहमद, अहमद यहाँ पे दे रखे Ahmednagar four one four zero zero two Maharashtra, इस एड्रेस पे भेजना है। और आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है ऑर्डिनरी पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट या फिर स्पीड पोस्ट कर सकते हैं। टाइम इन्होंने बता रखे है कि लास्ट डेट से पहले पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म पहुंच जाना चाहिए। अगर इसके बाद कोई भी पोस्टल डिले होता है तो इसके लिए cantonmentboard रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। और यहाँ पे बता रहे कि एप्लीकेशन किसी अदर मोड से भेजना है तो उसके द्वारा भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। एज लिमिट बता रखी है क्या क्या है। Age limit for the post of regimental obstetric and gynaecologist and यहाँ पे लेडी मेडिकल ऑफिसर के लिए जो दे रखी है तेईस से लेके पैंतीस साल की जो कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं। और जो रेस्ट ऑफ द पोस्ट है यानी जो nurse, assistant teacher, general clerk, mason, plumber, माली, पियोन, चौकीदार, वार्ड बॉय, मजदूर एंड सफाई, उनकी जो एज दे रखी है इक्कीस से तीस साल है। जो फर्स्ट टू इन्होंने दे रखी है सीरियल में, आपकी जो फर्स्ट टू पोस्ट है उनकी जो दे रखी है ते-, तेईस से लेके पैंतीस साल के जो कैंडिडेट और जो बाकी की पोस्ट है इक्कीस से लेके तीस। और जो आपकी एज वगैरह काउंट की जाएगी एप्लीकेशन की लास्ट डेट तक तीस जन, तीन जनवरी दो हज़ार तेईस तक। और यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि जो आपकी डेट ऑफ बर्थ मतलब जो इनको आपकी या तो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट में वही आपका काउंट किया जाएगा, एक डॉक्यूमेंट रहेगा, या सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट या उसके क्लाइंट कोई भी सर्टिफिकेट है उसे ही आपका जो है डेट ऑफ बर्थ जो होगी वही काउंट की जाएगी। रिलैक्सेशन बता रखी है, ओबीसी वालों को थ्री इयर्स की रहेगी, एस सी एस टी वालों को फाइव ईयर्स की रहेगी, जो पी एच के टेन ईयर्स की रहेगी अगर वो ओबीसी में है तो तेरह साल की रहेगी, पीएच अगर एस सी एस टी में है तो फिफ्टीन ईयर्स की रहेगी। बाकी भी यहाँ पे इन्होंने सभी की बता रखी है और उनके पास एक रेलिवेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए, उन्हें तभी इसका बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पे उन्होंने स्पेशल बता रखा है कि रिजर्व बेनिफिट उन्हीं को ही मिलेगा जिनके पास एक रिजर्वेशन सर्टिफिकेट होगा कि हाँ जो भी इनका प्रिस्क्राइब फॉर्मेट है, जैसे अगर आप ओबीसी के लिए क्लेम करें तो उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, अगर आप पीडब्ल्यूडी के लिए कर रहे हैं तो सर्टिफिकेट होना चाहिए। अदरवाइज अगर आप वहाँ पे नहीं उसको अपना प्रेजेंस कर पाते हैं सर्टिफिकेट तो उससे जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस इन्होंने बता रखी है, आपने जो फीस पे करनी है डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू करनी है, chief executive office Ahmednagar cantonment board इसके फेवर में करनी है, पेबल एट अहमदनगर किसी भी नेशनल बैंक से। एप्लीकेशन फीस आपने एक बार यहाँ पे लिखा है पे कर दी, उसे रिफंड नहीं किया जा सकता। यहाँ इन्होंने कैटेगरी वाइज बता रखी है, जनरल अनरिजर्व एंड ओबीसी वालों को जो फीस पे करनी है सेवन हंड्रेड है, ईडब्ल्यूएस वालों को भी, और जो बाकी एक्स सर्विस मैन या डिपार्टमेंटल कैंडिडेट अनरिजर्व या फिर ओबीसी कैटेगरी में आते हैं इन्हीं की बता रखी है इन्होंने। या फिर यहाँ पे इन्होंने बता रखी है फीमेल एससी एसटी या फिर पीएच या ट्रांस, उन्हें जो फीस पे करनी है वो थ्री फिफ्टी है। यहाँ पे आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ कौन कौन से जो डॉक्यूमेंट है उनकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी अटैच करनी है। एक तो आपकी जो असेंशियल क्वालिफिकेशन दे रखी है जो भी मांगी हुई वो हो जाएगी आपकी, बाकी मैट्रिकुलेशन या फिर सेकेंडरी स्कूलिंग सर्टिफिकेट हो जाएगा या उसके लिए कोई भी सर्टिफिकेट आपके डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए। इसके साथ साथ आपने जो टू सेल्फ एड्रेस एनवलप जिसका यहाँ पे उन्होंने साइज बता रखा है उस पर टेन रुपीज़ की पोस्टल स्टैम्प लगा के वो सेंड करनी है। One colour passport size photograph एक तो आपने इसके एप्लीकेशन फॉर्म पे पेस्ट करना है, दूसरा आपने जो है इसके साथ दो इसके साथ अटैच करनी है, two colour passport size photo with name और उसकी बैक साइड पे नेम लिख के अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ पिनअप करके वो भी सेंड करनी है। कास्ट सर्टिफिकेट रहेगा अगर आप रिजल्ट से आते हैं, पीएच सर्टिफिकेट रहेगा अगर आपने फिजिकली हैंडीकैप है, income cert income and asset certificate रहेगा अगर आप पीडब्ल्यूएस कैटेगरी से आते हैं, एक्स सर्विस मैन है तो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट रहेगा। इसके अलावा आपने अपना जो डिमांड ड्राफ्ट है वो भी इसके साथ सेंड करना है। Admit card and summon letter लिखे कि आपके जो एप्लीकेशन है स्क्रूटनाइज किए जाएंगे और जो भी एलिजिबल कैंडिडेट रहेंगे उन्हें जो है यहाँ पे बाय पोस्ट या ईमेल के थ्रू या फिर वेबसाइट पे जो है एलिजिबल कैंडिडेट को जो है एडमिट कार्ड इशू किए जाएंगे। और जो भी आपके रिटन टेस्ट की डेट टाइम एंड वेन्यू रहेगा उसे जो है यहाँ पे पब्लिश कर दिया जाएगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे सिलेक्शन का मोड बता रखे क्या क्या रहेगा, लिखा है कि अगर आप रेजिडेंटल ऑब्स्टेट्रिक गायनोकोलॉजिस्ट या फिर लेडी मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी जो परफॉर्म आपकी जो सिलेक्शन है आप अपने जो इंटरव्यू में क्या आपकी कैंडिडेट की परफॉर्मेंस है या फिर आपके पर्सनैलिटी टेस्ट में उस पर डिपेंड करती है।
और बाकी यहाँ पे बता रखी है जो नर्स जीएनएम या फिर असिस्टेंट टीचर या जूनियर क्लर्क के लिए जो सिलेक्शन का मोड रहेगा, यहाँ पे लिखे कि उनका रिटर्न टेस्ट रहेगा जो आपका हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछ जाएँगे, वन एंड हाफ आवर की आपकी ड्यूरेशन रहेगी। यहाँ पे लिखे ओएमआर शीट पे आपको दी जाएगी आंसर के लिए। देन रिटन टेस्ट आपका जो है इंग्लिश एंड हिंदी में रहेगा। यहाँ पे बाकी क्या बता रखे हैं, मैसन, प्लम्बर, माली, पियोन एंड चौकीदार के लिए रिटन टेस्ट रहेगा आपका हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, नाइन्टी मिनट्स की आपकी ड्यूरेशन रहेगी। एंड इसके साथ साथ आपके डेट कैंडिडेट को यहाँ पे दे रखे हैं आंसर आपको एमआर शीट। इसके अलावा आपका जो है स्किल टेस्ट रहेगा, एक तो आपका रिटर्न रहेगा, नेक्स्ट आपका स्किल टेस्ट रहेगा। जो कैंडिडेट इसके रिटन टेस्ट को क्लियर क्वालिफाई करेंगे यानी उसको जो शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे उन्हें जो है स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। स्किल टेस्ट उन्होंने बता रखा है सफाई कर्मचारी के लिए क्या क्या रहेगा स्किल टेस्ट, उस पर क्या आपने यहाँ से चेक कर लेने हैं। और आपका जो स्किल टेस्ट है वो जस्ट क्वालिफाई नेचर का है, यानी इसका आपके कोई भी मार्क्स से लेना देना नहीं है। आपकी मेरिट वगैरह जो तैयार की जाएगी वो आपके जो रिटन एग्जामिनेशन में आपने मार्क्स सिक्योर किए होंगे उसके बेसिस पे रहेगी। और आपके जो यहाँ पे ने बता रखा है पेनल्टी भी रहेगी, अगर आप कोई भी गलत आंसर देते हैं तो उसकी पेनल्टी रहेगी zero point three three marks की आपकी जो है पेनल्टी रहेगी। रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए सिलेबस बता रखा है, नर्स जीएनएम के लिए क्या है, असिस्टेंट टीचर के लिए क्या है, जूनियर क्लर्क के लिए क्या है, ये आपका रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए है। मैसन के लिए क्या है, प्लम्बर के लिए क्या है, माली के लिए क्या है, पियोन के लिए क्या है, एंड चौकीदार, वार्ड बॉय, मजदूर, सफाई कर्मचारी। यहाँ पे उन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शन इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि separate application is to be sent for each post. अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेपरेट सेपरेट भेजने पड़े, सेपरेट उसके साथ डॉक्यूमेंट वगैरह सब कुछ लगा के अलग अलग भेजना है। देन आपके पास अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास वैलिड ईमेल आईडी होनी चाहिए और आपने जो अपने एप्लीकेशन फॉर्म में एक valid email ID and working mobile number ही उस पर जो मेंशन करना है। और आपने जो अपने email ID and mobile number है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है पूरे प्रोसेस के दौरान। कोई भी अगर इसमें इंफॉर्मेशन वगैरह उनमें भरी हुई है कि हाँ उसके लिए कैंडिडेट रिस्पॉन्सिबल होगा अगर वो इनकरेक्ट भी होती है तो। अगर आप यहाँ पे मेडिकल, यहाँ पे ना स्पेशली बता रहे कि लेडी मेडिकल ऑफिसर की जो पोस्ट है वो सिर्फ फीमेल कैंडिडेट वालों के लिए ही है। Then person with already employed, अगर आप यहाँ पे लिखे कोई पर्सन है वो ऑलरेडी वर्किंग है तो उसे प्रॉपर चैनल के थ्रू ही अप्लाई करना है, कोई भी आपको टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा। अगर आप यहाँ पे किसी भी टेस्ट के लिए आते हैं तो कैंडिडेट को खुद को अपने अरेंजमेंट करने पड़ेंगे। नंबर ऑफ वैकेंसीज जो टेंटेटिव है, मतलब ये घट भी सकती है एंड बढ़ भी सकती है। मोबाइल फ़ोन, कोई पेजर, कोई ब्लूटूथ डिवाइस आपने नहीं यूज़ कर रही है। कैंडिडेट को एडवाइस की जाती है कि जो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट है उसे लगातार चेक करते रहे, कोई भी न्यू अपडेशन आएगी उसी पे ही आएगी। देन वही है, यहाँ पे इन्होंने एब्रीवेशन दे रखे हैं क्या क्या रहेंगे, तो ये यहाँ पे इन्होंने टोटल बता रखे हैं क्या क्या आपका फॉर्मेट वगैरह है। आपने यहाँ से एक बार अच्छे से देख लेना है। और अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि इसको आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो कैसे फिल करना है। यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।